क्या intermittent fasting से डायबिटीज़ को रिवर्स किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है, कंट्रोल में लाया जा सकता है? डायबिटीज़ को रिवर्स करना कितना मतलब इजी है, कितना नॉर्मल है, इसके बारे में हम बात करेंगे। देखो, डायबिटीज़ को रिवर्स तो किया जा सकता है, लेकिन डायबिटीज़ को रिवर्स करने की यदि आप सोच रहे हैं तो आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए और कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। क्योंकि आजकल आप देखेंगे across the social media, TV पे बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारी संस्थाएँ, बहुत सारे हेल्थ कोच लगातार ये प्रचार कर रहे हैं कि भाई उन्होंने अपना डायबिटीज़ ठीक कर लिया, उन्होंने अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर लिया। इसमें सच्चाई बहुत कम है, मिथ बहुत ज़्यादा है, मार्केटिंग बहुत ज़्यादा है, बिजनेस बहुत ज़्यादा है। यदि आपको डायबिटीज़ है तो सबसे पहली बात तो ये समझिए कि डायबिटीज़ क्या है, क्यों होती है। देखो, यदि आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल से ज़्यादा रहता है तो इसके दो सीधे से इंटरप्रिटेशन है। आप या तो आप कैलोरी और शुगर रिच फूड ज़्यादा लेते हैं, या फिर आपका फैटी लीवर है, या आपका जो insulin है वो अब प्रभावी नहीं है, insulin इफ़ेक्टिव नहीं रहा है, इसलिए आपको ब्लड शुगर ज़्यादा रिपोर्ट हो रहा है। तो सबसे पहले लेवल पे तो आप अपने फूड का जो रेशियो है उसको समझिए कि आपके फूड में बहुत ज़्यादा कैलोरी और कार्ब्स नहीं होना चाहिए। आप अपने फूड में फाइबर इंक्रीज़ करिए, अच्छा प्रोटीन रखिए और कैलोरी और कार्ब्स को रिड्यूस करिए। दूसरे लेवल पे यदि आपका फैटी लीवर है तो आप उसको ट्रीट करिए, उसको नॉर्मल करने की कोशिश करिए। यदि आपको ओबेसिटी है, आपका जो वेट है वो नॉर्मल वेट से ज़्यादा है, तो आप अपने वेट को कंट्रोल में लाने की कोशिश करिए। नेक्स्ट है, यदि आपको insulin रेजिस्टेंट डेवलप हो रहा है तो आप इसको डील करिए। Insulin रेजिस्टेंट और आपका जो insulin का कम प्रभावी होना है वो डायरेक्टली फोर फैक्टर्स के द्वारा प्रभावित होता है: आपकी एज, आपकी लाइफ स्टाइल, आपका स्लीप और आपका स्ट्रेस। तो ये चारों फैक्टर हैं जो आपके insulin को कम प्रभावी बनाते हैं। और एक इसका एक जेनेटिक इन्वॉल्वमेंट भी होता है। तो किसी भी इंसान का ये कहना है कि डायबिटीज़ को रिवर्स किया जा सकता है without knowing the fact and the case history, ये बिल्कुल अपने आप में झूठ है, अपने आप में गलत है। हाँ, कुछ लोगों का डायबिटीज़ रिवर्स होगा, लेकिन कुछ लोगों का डायबिटीज़ रिवर्स होगा नहीं। यदि डायबिटीज़ आपकी फर्स्ट स्टेज में है, यानी आपका H B A one C less than eight है और आपका sugar P P fasting less than two fifty है, तो आपके डायबिटीज़ को रिवर्स किया जा सकता है। आपके ब्लड शुगर को विदाउट मेडिसिन नॉर्मल कंडीशन में लाया जा सकता है with with right food, right exercise and the stress management. अब बात आती है कि यदि आपका डायबिटीज़ सेकंड स्टेज में है, यदि आपका शुगर पीपी fasting लेवल 200 और 250 से ज़्यादा जाता है, आपका H B A one C eight से ज़्यादा है, तो फिर आपको कम या ज़्यादा होल लाइफ मेडिसिन लेनी पड़ेगी। फिर आप डायबिटीज़ को बगैर मेडिसिन के नहीं मैनेज कर सकते। That is a clear cut guideline from my side. अब नेक्स्ट है कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है आ, उसके पीछे, FASTING के पीछे वो क्या है और intermittent fasting से क्या फ़ायदे होते हैं। जनरली क्या है कि लोग 16 आवर्स का या 24 आवर्स का जो विंडो रखते हैं वो बिल्कुल गलत है, वो क्लिनिकली मेडिकली गलत है। आप 8 से 12 घंटे का FASTING टाइम रख सकते हैं, यानी कि आप सुबह खा लें एक बार और एक बार आप रात को खा लें, और आप हल्का खाना खा लें यानी कम खा लें तो ये चलेगा, क्योंकि आप बॉडी को कुछ समय देना चाहते हैं कि बॉडी के अंदर ऑक्सीडेशन हो, बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स हैं उनका सिक्रीशन बढ़े, आपके टिश्यू सेल्स की सेंसिटिविटी बढ़े, आपका पेनक्रियाज का सिक्रीशन बढ़े और आपका पेनक्रियाटिक जूस जो है यानी insulin वो प्रभावी हो। इसके लिए 8 से 12 आवर्स तक की FASTING इज़ नॉर्मल, वो आपको काफ़ी हद तक मदद कर सकती है। लेकिन यदि इससे ज़्यादा आप FASTING रखते हैं तो ये आपके लिए नुकसानदायक भी होगी। एक हफ्ते में 1 से 2 दिन 12 hour fasting is okay, completely normal, उससे कुछ हेल्थ को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होते हैं। यदि इससे ज़्यादा आप FASTING रखेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर मिनरल्स और विटामिन्स की deficiency, anorexia, weight loss, weakness, dry skin, hair fall, ये सब आ सकता है और ये बाद में कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि कंटिन्यूस हमारे सेल्स को फ्यूल चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और न्यूट्रिशन का फ्लो चाहिए। यदि वो डिस्टर्ब होगा तो उससे फिर आपको बहुत सारी समस्याएँ हो सकती हैं। बट intermittent fasting डायबिटीज़ में, ओबेसिटी में, फैटी लीवर में मदद करता है, ये बिल्कुल क्लिनिकली प्रूवन है। लेकिन FASTING का तरीका साइंटिफिक हो और बिल्कुल सही हो, यानी आप 8 से 12 घंटे का FASTING रख सकते हैं, उससे ज़्यादा FASTING हफ्ते में मैक्सिमम 2 डेज़ रख सकते हैं। उससे ज़्यादा यदि आप FASTING करते हैं तो फिर उसके साइड इफ़ेक्ट भी आपकी बॉडी पर आएँगे और उनसे फिर आपको काफ़ी नुकसान होगा। ये अब इसके फ़ायदे क्या हैं वो मैं आपको बताते हूँ, बता देता हूँ। ये weight loss में मदद करेगा, फैटी लीवर को नॉर्मलाइज करने में मदद करेगा, आ, ये डिटॉक्सिफिकेशन और जो हमारे एंजाइम सलेवा का सिक्रेशन है उसको इन्हांस करता है, पेनक्रियाटिक जूस और insulin को प्रभावी बनाता है, उसके सिक्रीशन को रेगुलेट करने में मदद करता है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि ये आपकी डायबिटीज़ को रिवर्स करने में कुछ डेटा है, we have the some limited data, कुछ हद तक मदद करता है और insulin को सेंसिटिव बनाता है। जो insulin रेजिस्टेंट वाले केस हैं, जो बहुत ज़्यादा ओबीज़ हैं और जिनको जेनेटिक म्यूटेशन हुआ है, उन केसेस में इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और diabetes type 2 में intermittent fasting का सहारा लिया जा सकता है, लेकिन ये एक सपोर्ट है, ये एक twenty to twenty five percent एक सपोर्टिव प्रोसेस है तुम आपके insulin वाली प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए और आपके ब्लड शुगर को रेगुलेट करने के लिए। बट intermittent fasting को एज ए ट्रीटमेंट यूज़ नहीं किया जा सकता और इससे सभी की डायबिटीज़ को रिवर्स नहीं किया जा सकता। बट यस, लिवर की डिसीज़, ओबेसिटी और diabetes type 2 grade first में आपका intermittent fasting डायरेक्टली आपको मदद करता है। तो आप अपनी दवाइयाँ रेगुलरली लें, राइट फूड, राइट एक्सरसाइज, अच्छी स्लीप और उसके साथ वीक में एक से दो बार intermittent fasting आपको मदद कर सकता है। Thank you very much and take care yourself.